मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
Welcome दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। अगर दोस्तों आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। दोस्तों आज अपन बात करने वाले हैं जो 9 सितंबर को EXAM हुआ था UP CHO का, उसके कुछ MEMORY BASED question paper question हैं जो कि हम हमें जो स्टूडेंट ने जो उनकी मेमोरी शेयर किया है उसके आधार पर हमने कुछ क्वेश्चंस के आंसर बनाने का प्रयास किया है। दोस्तों हो सकता है इसमें कोई ना कोई क्वेश्चन आपको लगे कि यार ये क्वेश्चन EXAM में आया नहीं था, इसका लैंग्वेज और कोई डिफरेंट था, ऐसा लग सकता है, लेकिन मैक्सिमम हमने प्रयास किया है कि आपको वो क्वेश्चन से हम रूबरू कराने वाले हैं कि UP CHO का जो EXAM था उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं। तो चलते हैं, देख लेते हैं। आज अपन जो बात करेंगे वो 9 तारीख को EXAM हुआ था उसके क्वेश्चन के बारे में आज अपन बात करने वाले हैं। तो चलते हैं, देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए थे। यहाँ पर बात कर लेते हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन था, इसको पहले मैंने, मैंने भी आपको बताया था, which one of not a vector borne disease. ठीक है, ये मैंने पहले एक, एक दिन मैंने इस क्वेश्चन को डिस्कस कराया था कि कौन सी जो वेक्टर बॉर्न डिजीज नहीं है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर सही आएगा आंसर क्या रहेगा इसका, इसका सही आंसर है वो है टाइफॉइड। देखो ये सब वेक्टर बॉर्न डिजीज है क्योंकि वेक्टर, ये वेक्टर का मतलब होता है वाहक, ठीक है, वेक्टर का मतलब होता है वाहक। तो ये सब क्या होती है, ये सब मच्छर के काटने से होती है। जो मच्छर होता है ना उसके काटने से होती है। तो इनका जो वाहक है कौन है, मच्छर है। इनका जो वाहक कौन है, इनका वाहक है वो कौन है, यहाँ पर इनका जो वाहक है वो है कौन, मॉस्किटो। ठीक है, मॉस्किटो, ठीक है, ये मॉस्किटो। तो ये मच्छर के काटने से होती है, बाकी टाइफाइड मच्छर के काटने से नहीं होती है, गंदे पानी पीने से होती है, इसलिए यहाँ पर सही आंसर है ये सी वाला। बात कर लेते हैं एक नेक्स्ट क्वेश्चन की, other name of WBC, WBC का दूसरा नाम क्या है? तो डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ था UP CHO का जो EXAM था UP CHO का, उसमें अंदर पूछा कि डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या है। तो डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या है, इसका दूसरा नाम है वो ल्यूकोसाइट्स। ठीक है, इसका दूसरा नाम क्या है, ल्यूकोसाइट है। ठीक है, रेटिकुलोसाइट और इरिथ्रोसाइट्स ये आरबीसी का नाम है, किसका, आरबीसी का नाम है। लेकिन अगर बात करें अपन ल्यूकोसाइट की, तो ये जो ल्यूकोसाइट है ये किसका नाम है, ये है डब्ल्यूबीसी का नाम है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था। देखो ये क्वेश्चन पहले भी मैंने एक बार डिस्कस किया हुआ है, largest organ of body is. ठीक है, बॉडी का सबसे बड़ा, यानी शरीर की बात करें अपन, शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा है, जो बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन है कौन सा है, तो शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा है, यहां पर जो इसका सही आंसर है वो है स्किन। ये यूबी, ये भी UP CHO के EXAM में पूछा हुआ था। तो स्किन सबसे बड़ा बॉडी का ऑर्गन है। देखो बॉडी की बात करें पर पूरे शरीर के ऊपर जो सबसे बड़ा ऑर्गन है वो है स्किन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
यहाँ पर क्वेश्चन में ये था, इसमें यह है, ठीक है, the pons is attach one side from mid brain, ठीक है, the pons is attach one side from mid brain and other side to attach with, ठीक है, एक जो पोन्स होता है वो एक साइड मिड ब्रेन से अटैच होता है तो दूसरी साइड किससे अटैच रहता है। पोन्स की बात करें तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ था UP CHO के एग्जाम में, UP CHO के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर है वो है मेडुला ऑब्लांगेटा। देखो पोन्स की बात करें अपन तो ऐसे क्या होता है, ऐसे ब्रेन होता है, ये ऐसे ऐसे ब्रेन होता है, और ये यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर मिड ब्रेन हो, देखो यहाँ पर ऐसे क्या होता है, ऐसे मिड ब्रेन होता है, और यहाँ पर रहता है क्या होता है, यहाँ पर, यहाँ पर रहता है कौन रहता है, यहाँ पर, यहाँ पर रहता है पोन्स, ठीक है। ये ऐसे, ये ऐसे, ये, ये वाला एरिया है, ये मिड ब्रेन है, मिड ब्रेन है, मिड ब्रेन, ठीक है, मिड ब्रेन, ये यहाँ तक का पूरा जो हिस्सा है ये मिड ब्रेन के अंदर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर और इसके नीचे होता है मेडुला ऑब्लांगेटा। क्या होता है यहाँ पर, मेडुला, मेडुला ऑब्लांगेटा, ठीक है, मेडुला ऑब्लांगेटा होता है। ये सेरेब्रम और ये वाला एरिया है, तो यहाँ पर सही आंसर होगा अपना होगा सी वाला, ठीक है, समझ में आ गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। वन ग्राम फैट प्रोवाइड कैलोरीज, ये क्वेश्चन UP CHO के एग्जाम में पूछा हुआ है, यूपी जो CHO का एग्जाम था उसके अंदर पूछा हुआ है। वन ग्राम कितनी कैलोरी प्रोवाइड करता है, तो वन ग्राम कितनी कैलोरी प्रोवाइड करता है, one gram fat nine kilo calorie, ध्यान रख लेना कितनी कैलोरी प्रोवाइड करता है, नाइन कैलोरी प्रोवाइड करता है कौन, वन ग्राम, वन ग्राम फैट, ठीक है। बाकी अगर बात करें अपन प्रोटीन, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की, प्रोटीन और कार्बो, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की अगर बात करें अपन तो प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट कितना है, वन वन ग्राम कितनी कैलोरी प्रोवाइड करता है ये, ये वन वन ग्राम ये जो कैलोरी प्रोवाइड करेगा कितनी प्रोवाइड करता है, फोर कैलोरी, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ था। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, नेक्स्ट क्वेश्चन था ovum release from, easy question है, ओवम रिलीज फ्रॉम, ये भी UP CHO के एग्जाम में था। ओवम कहां से, से रिलीज होता है, तो कहां से रिलीज होता है ओवम, यहां पर सही आंसर क्या है, यहाँ पे जो सही आंसर वो है ग्राफियन फोलिकल्स। देखो जो ओवेरी होती है ऐसे ओवेरी होती है, यहाँ पर ग्राफियन फोलिकल्स होते हैं, ठीक है, ये ऐसे ओवेरी होती है, ओवेरी में एक ऐसे छोटे छोटे ग्राफियन फोलिकल्स होते हैं, तो इनसे ओवम रिलीज होता है। या फिर अगर आपसे ऑप्शन में पूछ दिया जाए कि ओवम कहां से रिलीज होता है, तो वो किससे होता है, ओवेरी से, ध्यान रख लेना किससे होता है, ओवेरी से रिलीज होता है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है। Next question, the foetus is grow in which organ of female, ये भी UP CHO का जो UP CHO का जो एग्जाम था उसके अंदर पूछा हुआ है कि फीटस कौन से ऑर्गन में ग्रो करता है, तो कौन से ऑर्गन में ग्रो करता है फीटस, तो ये ग्रो करता है किसके अंदर, यूट्रस के अंदर, जो यूट्रस है उसके अंदर ग्रो करता है, यानी कि जो यूट्रस है उसके अंदर ये ग्रो करता है कौन, फीटस है, ठीक है, जो फीटस है यूट्रस के अंदर ग्रो करता है।
बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, मोस्ट एनर्जेटिक डाइट इज। देखो मोस्ट एनर्जेटिक डाइट कौन सी है, तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यानी कि जिससे ज्यादा एनर्जी मिलती है, एनर्जी मिलती है वो कौन सी डाइट है यहाँ पर। तो यहाँ पर मोस्ट एनर्जेटिक जो डाइट है वो कौन सी होगी यहाँ पर, देखो यहाँ पर सही आंसर होगा B, carbohydrate with fat. Carbohydrate और कार्बोहाइड्रेट के साथ में फैट है, ये एनर्जेटिक डाइट है, क्योंकि हमारा भोजन का लगभग कितना है, सेवेंटी परसेंट जो भाग होता है वो किससे बना होता है, कार्बोहाइड्रेट से। फिफ्टी से सेवेंटी के परसेंट के बीच में जो भाग बना होता है तो कार्बोहाइड्रेट से बना होता है। तो मोस्ट एनर्जेटिक जो डाइट है वो कौन कौन सी है, कार्बोहाइड्रेट और फैट है। चलते अपन देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। यहां पर क्वेश्चन में पूछा मींस ऑफ सेप्सिस इज, ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है CHO EXAM में कि सेप्सिस का मींस क्या है, मतलब क्या है सेप्सिस का। तो यहां पर क्या होगा सेप्सिस का मतलब, तो सेप्सिस का मतलब होता है प्रेजेंस ऑफ इन्फेक्शन। ध्यान रख लेना क्या सेप्सिस का मतलब होता है, जो सेप्सिस का मतलब होता है वो होता है प्रेजेंस ऑफ इन्फेक्शन। ध्यान रख लेना क्या होता है, प्रेजेंस, प्रेजेंस ऑफ इन्फेक्शन, ठीक है, प्रेजेंस ऑफ इन्फेक्शन। सेप्सिस का मतलब होता है प्रेजेंस ऑफ इन्फेक्शन, ये होता है सेप्सिस का मतलब। चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की देख लेते हैं अपन। ICDS established in India which year, ठीक है, जो इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट जो प्रोग्राम्स है यानी कि जो स्कीम्स है वो कब स्टार्ट की गई थी, तो यहां पर कब स्टार्ट की गई थी आईसीडीएस, जो आईसीडीएस इंडिया के अंदर जो स्टार्ट किया गया था वो किया गया था अक्टूबर, ठीक है, 1975, अक्टूबर 1975 में स्टार्ट किया गया। कौन, आईसीडीएस प्रोग्राम। तो ये भी यूपीसीएचओ का एग्जाम था, एग्जाम का क्वेश्चन था। नेक्स्ट था असेप्सिस। असेप्सिस का मतलब क्या है, देखो मैंने अभी आपको बताया था सेप्सिस मतलब इंफेक्शन होना, तो असेप्सिस का मतलब क्या होता है, फ्री फ्रॉम इंफेक्शन, ठीक है। तो यहां पर सही आंसर होगा अपना होगा फ्री फ्रॉम इंफेक्शन, ठीक है। चलते हैं देख लेते हैं नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। यहां पर जो क्वेश्चन में पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ बॉडी, ठीक है, बॉडी की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, यानी कि जो बॉडी होती है उसकी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो कौन सी होती है बॉडी की सबसे बड़ी ग्रंथि, यहां पर सही आंसर क्या होगा, यहां पर सही आंसर है वो है लीवर। देखो जो लीवर होता है सबसे बड़ी ग्रंथि होती है लीवर की, ठीक है, वो है सॉरी लीवर की क्या है मतलब बॉडी की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है वो होती है लीवर। चलते हैं अपन, तो यहां पर यह भी यूपीसीएचओ के एग्जाम का था क्वेश्चन। और बात कर लेते हैं नेक्स्ट यूपीसीएचओ में क्या पूछा है, polio free India declared on, ठीक है, पोलियो फ्री इंडिया कब डिक्लेयर्ड किया गया, तो यहां पर कब डिक्लेयर किया गया पोलियो फ्री इंडिया, यहां पे सही आंसर क्या होगा, सही आंसर है वो है 27 मार्च 2014। 2014 को क्या है, इंडिया को पोलियो फ्री डिक्लेयर किया गया है 27 मार्च 2014। तो ये सही आंसर है इसका।
बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन, how many bones found in newborn. ये भी पहले मैंने डिस्कस कराया हुआ क्वेश्चन है कि वुमन बोन के जो न्यू बोर्न होता है उसके अंदर कितनी बोन होती है। तो यहाँ पर अप्रोक्सीमेट कितनी बोन होती है, 300। जो न्यू बोर्न होता है उसके अंदर कितनी बोन होती है, 300। अब आपको ये क्वेश्चन आ रहा होगा सर 300 होती है तो फिर बाद में कहाँ चली जाती है, उसका जो कारण है वो क्या होता है, ये जो बोन है, ये बोन क्या होती है, जो बोन होती है ये बाद में कहीं नहीं जाती है, ये क्या हो जाती है, फ्यूज हो जाती है। क्या हो जाती है, फ्यूज, यानी कि एक, एक दूसरे से ये जुड़ जाती है, तो ये कम हो जाती है। फिर जैसे जैसे अडल्ट होता है तब ये कितनी हो जाती है, ओनली 206 के लगभग बच जाती है। बात कर लेते हैं next question, low birth weight baby according to WHO. भाई WHO के अनुसार लो बर्थ वेट बेबी किसे कहते हैं? देखो चाहे आप लो बर्थ वेट बेबी बोलो या WHO के अनुसार बोलो, यहाँ कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, लेस देन 2500 ग्राम। 2500 ग्राम से अगर कम वेट का बेबी है तो उसे क्या कहेंगे अपन, लो बर्थ वेट बेबी। क्या कहेंगे उसे अपन, low birth, birth weight, low birth weight baby. ध्यान रखना क्या कहेंगे उसे अपन, लो बर्थ वेट बेबी। तो ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ था, लो बर्थ वेट बेबी। बात कर लेते हैं next, BCG prevent of disease, यानी कि बीसीजी किस डिजीज को प्रिवेंट करता है। तो सीधा सा क्वेश्चन है, मैंने पहले ही आपको बोला था, पहले भी इसको कई बार मैंने पढ़ाया है। बीसीजी क्या क्या करता है, कौन सी डिजीज को प्रिवेंट करता है, ये करता है ट्यूबरक्लोसिस को, ठीक है। जो ट्यूबरक्लोसिस है उसको प्रिवेंट करता है कौन, बीसीजी। ध्यान रखना बर्थ के समय लगाया जाता है बीसीजी, या फिर मैक्सिमम हम एक साल की उम्र तक इसे लगा सकते हैं। तो ये जो करता है वो करता है अपन को ट्यूबरक्लोसिस से बचाता है कौन, बीसीजी। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये भी मैंने आपको पहले बताया था, स्कोलियोसिस इज, ठीक है। स्कोलियोसिस का मतलब क्या होता है, पहले मैंने एक दिन आपको शायद मेमोराइज करवाया होगा। देखो एस यानी एस हो जाता है, एस कैसा है, ऐसा टेढ़ा है, तो यानी कि लेटरल ऐसे इसमें क्या हो जाती है, स्पाइन ऐसे टेढ़ी हो जाती है, ठीक है, ऐसे ऐसे स्पाइन टेढ़ी हो जाती है, यानी कि lateral curvature of spine, lateral, lateral curvature of spine, of spine. तो ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, लेटरल कर्वेचर ऑफ स्पाइन, ठीक है। तो ये यहाँ पर सही आंसर है अपना, यहाँ पर कौन सा है, lateral, lateral curvature of spine. Next बात कर लेते हैं, the programme launched by government of India to avoid open toilet and defecation, ठीक है। ओपन टॉयलेट और डेफिकेशन के लिए कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, तो यहाँ पर कौन, कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया, लॉन्च किया गया है, स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, हो सकता है उसके लैंग्वेज कुछ अलग हो, तो यहाँ पर ये सही आंसर है स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है। इसको लॉन्च किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा ओपन डेफिकेशन यानी कि ओपन में स्टूल पास करने को, ठीक है, और टॉयलेटिंग को इनको करने के लिए किसको, स्वच्छ भारत अभियान को, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, यहाँ पे digestive mucus released by part of body, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि डाइजेस्टिव जो म्यूकस है वो बॉडी के किस पार्ट से रिलीज होता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, यहाँ पे सही आंसर है वो है स्टोमक, ठीक है। जो स्टोमक होता है, स्टोमक में क्या होता है, यहाँ पर सेल्स होती है एंट्रम के यहाँ पर, ठीक है। जो सॉरी कार्डियक स्पिंक्टर होता है, कार्डियक, कार्डियक स्पिंक्टर होता है ना, sphincter, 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 cardiac sphincter के यहाँ पर क्या होती है, सेल होती है। ये सेल क्या काम करती है, ये म्यूकस को सिक्रेट करती है। किसको सिक्रेट करती है, म्यूकस को सिक्रेट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा वो होगा स्टोमक। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर trachea is open in which part of body, ये भी यूपीसीएचओ के एग्जाम में पूछा हुआ है कि ट्रेकिया किस पार्ट में ओपन होता है। तो ट्रेकिया किस पार्ट में ओपन होता है, यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, देखो यहाँ पर देखा जाए ना तो यहाँ पर लेरिंग्स है। अब यहाँ ऑप्शन में क्या दिया था, ये ऑप्शन उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर लेरिंग्स दिया तो लेरिंग्स में होगा, नहीं तो किसके अंदर होगा, लंग्स के अंदर होगा, ठीक है। लंग्स भी अगर ऑप्शन में नहीं है तो फिर किसके अंदर होगा, ब्रोंक्योल के अंदर। ध्यान रखना किसके अंदर होगा, ब्रोंक्योल के अंदर होगा कौन, ट्रेकिया, ठीक है। समझ में आ गया। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन पूछा है। Cone shaped heart how many chambers. अब देखो यहाँ पर क्या होता है, देखो कंफ्यूज करने के लिए क्या होता है, एग्जाम वाला थोड़ा सा उसको डिफरेंट कर देता है। अब जैसे आपसे पूछ लिया cone shaped heart how many chamber, ठीक है, तो यहाँ पर आपको घबराने की कोई बात नहीं है। देखो जो नॉर्मल जो हार्ट होता है, नॉर्मल जो हार्ट होता है, नॉर्मल हार्ट होता है उसका शेप ही कैसा होता है, कोन शेप्ड। क्या होता है उसका, कोन शेप्ड। तो यहाँ पर बिल्कुल भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर कितने चैम्बर होते हैं, तो भाई नॉर्मल हार्ट के अंदर कितने चैम्बर होते हैं, चार चैम्बर। तो यहाँ पर सही आंसर होगा वो होगा फोर चैम्बर। जैसे जैसे हार्ट होता है ना, देखो मैं एक, एक सेकंड में हार्ट का डायग्राम बना दूंगा मैं अभी आपको, आपके सामने। देखो ये, ये हार्ट का डायग्राम बना दिया मैंने, एक सेकंड नहीं लगेगा इसको, मैं हार्ट का डायग्राम बना देता हूँ आपके सामने, ठीक है। ये, ठीक है, तो ये जो है ना, ये जो मतलब क्या है कि इसके अंदर कितने चैम्बर हो गए, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, यानी कि चार चैम्बर होते हैं। कितने चैम्बर होते हैं, फोर्थ चैम्बर होते हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं next, first menopause, sorry first menstrual cycle begins is known as. ये भी CHO के एग्जाम में पूछा था कि पहला मेंस्ट्रुअल साइकिल आने को क्या कहते हैं अपन। तो पहली बार जो मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है, यानी कि पहली बार जब एमसी आती है तो उसे क्या कहते हैं अपन, तो उसे एक टर्म यूज करते हैं, उसका नाम है मिनार्की। उसे क्या नाम यूज करते हैं अपन, मिनार्की। तो ये यहाँ पर बी वाला सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा होता है, a female patient avoid eating and she want it like slim fit and beautiful the disorder. ठीक है, कहने का मतलब यहाँ पर आप जब आपके एग्जाम में एक, एक चीज आपको मिल जाए अवॉइड ईटिंग, ठीक है, जब आपको ये लिख जाए, लिखा हुआ मिल जाए avoid eating, avoid eating, avoid eating अगर आपको लिखा हुआ मिल गया तो इसका मतलब ये अवॉइड ईटिंग का मतलब ये है एनोरेक्सिया, एनोरेक्सिया, एनोरेक्सिया नर्वोसा, ध्यान रख लेना एनोरेक्सिया नर्वोसा, नर्वोसा, ध्यान रख लेना ये। अगर इसकी जगह आपको अवॉइड ईटिंग की जगह ने यहां पर मिल गया अवॉइड आ, क्या है, एक्सेसिव इंटेक, ठीक है, एक्सेसिव इंटेक, ठीक है, intake, excessive intake with vomiting, क्या मिल गया, वोमिटिंग, ठीक है, वोमिटिंग। तो फिर अपन को क्या करना है, अगर ये मिल गया तो इसका क्या नाम है, anorexia, anorexia bulimia, anorexia bulimia, ठीक है, ध्यान रखना इसका नाम क्या है, एनोरेक्सिया बुलेमिया। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा अपना, एनोरेक्सिया नर्वोसा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा था, which type of schizophrenia when positive and negative symptoms are mixed, किस प्रकार के सिजोफ्रेनिया के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स मिक्स होते हैं। देखो पॉजिटिव सिम्टम्स कौन से हैं, हेलुसिनेशन, हेलुसिनेशन, ध्यान रख लेना हेलुसिनेशन। नेगेटिव कौन से हैं, एपैथी, ठीक है, एपैथी। तो ये जो, ये इस प्रकार के जो सिम्टम्स हैं किसके अंदर मिक्स्ड होते हैं। देखो ये ऑप्शन के ऊपर वहां क्या ऑप्शन आया था, लेकिन हमने MEMORY BASED पर क्वेश्चन बनाया, तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा कैटाटोनिक। देखो कैटाटोनिक में दो, दो कंडीशन होती है, कैटाटोनिक, कैटाटोनिक, कैटाटोनिक स्टूपर, एक तो होता है कैटाटोनिक स्टूपर, ठीक है, और एक, एक होता है कैटाटोनिक, ठीक है, कैटाटोनिक एक्साइटेड, ठीक है, कैटाटोनिक एक्साइटेड। तो इनमें जो कैटाटोनिक स्टूपर, कैटाटोनिक एक्साइटेड, तो इनमें दोनों सिम्टम्स पाए जाते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। जो सिजोफ्रेनिया के पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स है वो दोनों सिम्टम्स पाए जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, आपके फ्रेंड्स को जरूर शेयर करिएगा ताकि उनको भी ये इंफॉर्मेशन मिलती रहे। तो दोस्तों अगर आप और भी ज्यादा अगर तैयारी करना चाहते हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन, ज्वाइन करना चाहते हैं, तो हमारी जो, अ, इसकी एप्लीकेशन है यूट्यूब चैनल की Health tips Medical knowledge की एच टी एम के अकेडमी के नाम से एप्लीकेशन है, एच टी एम के अकेडमी के नाम से एप्लीकेशन है, आप उसे डाउनलोड कर लीजिए। उसको डाउनलोड करने के बाद में आप वहां से टेस्ट भी दे सकते हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस को आप असेस कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।